दोस्तों आज 22 अक्टूबर है रविवार का दिन है आज के दिन चंद्रमा मकर राशी में संचार करेंगे सभी राशियों के लिए दिन कैसा रहेगा आए जानते हैं मेश राशी कारेक्षेत्र में आपकी सक्रियता से लोग आज अचमभित हो सकते हैं आज पैंडिंग कामों को समय पर आप पूरा कर सकते हैं पारिवारिक जीवन में पिता के साथ संबंधों में मधुर्ता देखने को मिलेगी जलगबाजी में आकर कोई भी फैसला लेने से आज के दिन बचे व्रिशब राशी आध्यात्मिक पुस्तक का अध्ययन इस राशी के कुछ लोग कर सकते हैं विद्यार्थियों को शिक्षा जीवन में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं इसलिए गुरू जनों का सहयोग ले पारिबारिक जीवन में शाम के समय अच्छा वक्त बिता सकते हैं मिथुन राशी अपने भविश्य को लेकर आज सोच विचार आप कर सकते हैं इस राशी के कुछ जातक मानसिक शान्ती के लिए आज के दिन योग ध्यान करते नजर आ सकते हैं इससे आपके मन की कई उलचने भी दूर हो सकती हैं करक राशी जीवन साथी से दिल की बाते साजह करके आप अच्छा महसूस कर सकते हैं कारोबारियों को भी लाब मिलने की संभावना है सामाजिक स्थर पर आपकी 26 सुधरेगी किसी पुराने मित्र से आज मुलाकात हो सकती है सिंग राशी आज के दिन स्वास्थ्य को लेकर कोता ही बरतना आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है ससुराल पक्ष के लोग आपकी आर्थिक मदद कर सकते हैं कुछ जातकों के घर में अचानक से महमानों का आगमन हो सकता है कन्या राशी लव लाइफ में सकारातमक बदलाव देखने को मिलेंगी शाम के समय किसी अंचाहे महमान की दस्तक आपके घर में हो सकती है संतान पक्ष को लेकर जो चिंताय थी वो भी दूर होने की संभावना है दिन सामान्य रहेगा तुला राशी माता के स्वास्थ्य में अच्छे बदलाव होंगे जिससे आपको भी खुशी होगी कारेक शेत्र में विप्रीत लिंगी लोगों से आपको लाब मिलने की संभावना है स्वास्थ्य सामान्य रहेगा लेकिन हड्यों से जुड़ी कोई समस्या आपको हो सकती है विष्टिक राशी कार्यक्षेत्र में आपकी हाजर जवाबी आपके सहकर्मियों को आहत कर सकती है कुछ जातकों को ना चाहते हुए भी आज के दिन छोटी दूरी की यात्रा पर जाना पर सकता है यात्रा से लाब मिलने की संभावना है धनू राशी पैट्रिक संपत्ती में भी इजाफा हो सकता है कुछ लोग आज के दिन निवेश करते देखे जा सकते हैं कारोबारी मुनाफा कमाने के लिए नई योजनाएं आज के दिन बना सकते हैं सेहत को लेकर सावधान रहे मकर राशी जिन समस्याओं के कारण बीते समय में परेशान थे उनका हल आज के दिन आपको मिल सकता है अपने जीवन साथी में आपको आज एक सच्छा दोस्त नजर आएगा जिससे वेवाहिक जीवन में सकारात्मक बदलावा सकते हैं कुम राशी विदेशी स्रोतों से कुम राशी के लोगों को धनलाब हो सकता है अध्यात्म के पच पर अग्रसर है तो कोई अच्छा अनुभव आज के दिन हो सकता है रात के समय घर के किसी काम को लेकर माता पिता से बातचीप कर सकते हैं मीन राशी निवेश से लाब मिलने की संभावना है प्रॉपटी खरीदना चाहते हैं तो आपका ये सपना भी आज पूरा हो सकता है लेकिन आज के दिन जो भी फैसला ले उसमें अनुभवी लोगों की राय भी शामिल करें